मलाई तो हम सभी लोग निकालते हैं और उससे मक्खन बनाते हैं, फिर मक्खन से घी बनाते हैं, लेकिन जब घी बनाते हैं उसका जो खुरचन बच जाता है यानी उसका जो मावा बचता है उसे हम सब फेंक देते हैं। लेकिन आज के बाद आप फेंकने की गलती बिल्कुल मत करिएगा। इसकी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाली आज हम बनाने वाले हैं मिठाई और बहुत ही अच्छी लगती है ये, बच्चों को सभी को बहुत पसंद आती है। और इसका करना क्या है कि यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये मैंने घी निकाल के रखा हुआ था तो इसकी जो खुरचन थी वो बच गई थी। तो अब करेंगे, इसमें हम एक कढ़ाई ले लेंगे और उसके बाद इसमें दो छोटा चम्मच मैंने सूजी लिया है और सूजी को भून लेंगे। कुछ भी इसमें डालेंगे नहीं घी वगैरह, क्योंकि ये खुद घी में बना हुआ है, इसका जो मावा इसमें घी है। तो इसको अच्छे से तोड़ लेंगे, सूजी भून जाएगा तो इसमें मिला लेंगे और इसके बाद तुरंत इसमें हम डाल देंगे दो कटोरी मैंने लिया है दूध। अब दूध डालने के बाद ना इसको थोड़ी देर पकाएंगे, यानी जब तक कि ये जो मावा है वो नरम नहीं हो जाता, क्योंकि मैंने घी निकालने के बाद ना इसको थोड़ी देर मैंने रख दिया था फ्रिज में और मैं फिर इसके बाद इसकी मिठाई बना रही हूँ। तो यहाँ पे इस तरह से चम्मच से दबाते हुए इसको हमें थोड़ी देर तक पका लेना है जब तक ये अच्छे से पूरा मिल नहीं जाता है। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ आधी कटोरी शुगर, यानी आप मीठा जितना चाहते हैं ना उतना मीठा आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे इसको तब तक पकाना है जब तक कि ये कढ़ाई छोड़ नहीं देता, इस तरह से चलाते रहें। तो बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी मिठाई बनती है। तो मार्केट से हम लेके आते हैं इतनी महंगी मिठाई, यहाँ पे हम बना रहे हैं मिल्क केक। इसका बहुत ही आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने मार्केट से लाए हैं या फिर आपने घर पे बनाई है। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई को छोड़ दिया था और उसके बाद मैंने एक थाली में इसको निकाल लिया, थोड़ा सा मैंने थाली में घी लगा दिया था और इसको अच्छे से फैला लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जितना कि इसमें आ जाएगा ना चम्मच से इस तरह से साइड साइड करके इसको हम थोड़ा सा पतला या थोड़ा सा मोटा जैसे आप चाहें आप इसको वैसे रख सकते हैं। तो यहाँ पे हल्का सा ठंडा हो गया, बचा के करिएगा, या फिर आप कटोरी ले लीजिए उससे आप इस तरह से बराबर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं हाथों से ही कर रही हूँ। तो ये देख सकते हैं इस तरह से साइड से मैंने कर दिया इसको। अब थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारा मिल्क केक बन के तैयार हो गया, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। आज के बाद आप कभी भी इसका जो मावा वो कभी नहीं फेंकेंगे। तो आई होप कि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा।